वस्समाइ ज़ातिल बुरूज।
का कार्ड या फिर इन जनरल की एनर्जीज का कार्ड भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म कर रहा है कि कोई नई चीज़, कोई नयापन या फिर से मैं कहूँगी कोई न्यू स्टार्ट इस वीक किसी भी फ्रंट पे, पर्सनल कुछ के लिए, कुछ के लिए प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए नेपच्यून का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहती हुई दिख रही है और आप थोड़ा सा विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं, बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं, यानी कि बहुत एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। अब देखिए इसके लिए सब पाइसेस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि पीछे आपने बहुत मेहनत करी, बहुत एफर्ट किया और इस वीक आपको ऐसा लग रहा है कि भाई थोड़ा सा तो आराम करना बनता है। कुछ के लिए हो सकता है कि इतना मोटिवेटेड आप नहीं फील कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा बैक सीट, बैक स्टेप लेकर आप you know चीज़ों को और ज़्यादा समझना चाह रहे हैं और ज़्यादा अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले एक प्रॉपर प्लानिंग आप करना चाह रहे हैं। रीज़न जो भी हो, four of swords is not a negative card, but yes ये कार्ड कहता है कि बहुत कुछ हलचल नहीं हो रही है, बहुत कुछ एक्टिविटी नहीं हो रही है, थोड़ा सा जैसे बोलते हैं ना हम कि ठंडा सा है माहौल, बहुत ज़्यादा एक you know again activities नहीं होती हुई दिख रही हैं फॉर वट एवर रीज़न। और आप फिर से मैं कहूँगी या तो आराम करना चाह रहे हैं या फिर प्लानिंग करना चाह रहे हैं फ्यूचर की और थोड़ा सा रेस्ट करते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है या तो किसी चीज़ को लेकर ओवर एंथुजियाज्म, ओवर एक्साइटमेंट है या फिर you know enthusiasm, excitement कहीं लो रहता हुआ दिख रहा है। या तो बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली चीज़ों को डील कर रहे हैं या फिर बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और दोनों ही सिनारियों में एक बैलेंस रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोई भी चीज़ जितनी भी अच्छी हो, ज़रूरत से ज़्यादा हो या ज़रूरत से कम हो तो हमें परेशान करती है। तो देखिए अपने एनर्जी लेवल्स को ज़रूर मेंटेन करें और कहीं यहाँ पे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, तो कोई फीमेल भी हो सकती हैं जिनकी तरफ से आप कुछ you know एक पर्टिकुलर रिस्पांस चाह रहे हैं या फिर सपोर्ट चाह रहे हैं या कोऑपरेशन चाह रहे हैं, और उस तरीके से उनकी तरफ से एक सपोर्ट कोऑपरेशन आपको नहीं मिलता हुआ दिख रहा है जिस तरीके से आप चाह रहे हैं। ऑल इन ऑल देखिए, अगर थोड़ा सा एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट और इन्हीं चीज़ों पे आप वर्क कर लें तो ये भी ठीक ठाक जाएगा, क्योंकि again queen of wands is not a negative card. क्या होता है ना, जब हम ओवर एंथुजियास्टिक हो जाते हैं तब भी हम इम्पल्सिव होते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें कह देते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें कर देते हैं, फिर बाद में हमें लगता है ओ हमने ऐसा क्यों कहा, और हमें उस टाइम पे नहीं समझ में आ रहा होता है। और जब लो होता है एंथुजियाज्म तो भी हम बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे होते हैं। तो सिर्फ इन चीज़ों पे वर्क करने की ज़रूरत है। और फिर से देखिए, किसी फीमेल का रोल रह सकता है, किसी फीमेल से या फिर मेल भी हो सकते हैं जिनकी you know feminine energies हैं, उनकी त-, उनका भी किसी लेवल पे रोल रह सकता है। और कहीं देखिए या तो उनकी वजह से एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मिसिंग रह रहा है थोड़ा सा, या you know आपकी कुछ एक्सपेक्टेशंस हैं उनसे और उस तरीके से वो आपकी एक्सपेक्टेशंस को नहीं पूरा कर पा रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। एंड, uh, इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए न्यू मून इन स्कॉर्पियो का कार्ड है और ये कार्ड कहता है वर्क थ्रू योर फियर्स। तो देखिए, हम सब लोग ही किसी ना किसी लेवल पे किसी ना किसी चीज़ को लेकर एक you know fear महसूस करते हैं। तो यहाँ पर पाइसेस में सिर्फ आपको नहीं कह रही हूँ, मैं ह्यूमन माइंड की बात कर रही हूँ। और जब ये फियर्स हमारे ऊपर हावी हो जाते हैं तो फिर हम चीज़ों को कॉम्प्लिकेट करते हैं, परेशान होते हैं। और कभी-कभी कोई you know ऐसी सिचुएशन ही नहीं होती है परेशानी वाली, लेकिन हम परेशान होना शुरू कर देते हैं, हम एक वर्स्ट आउटकम इमेजिन करना शुरू कर देते हैं, उसको रियल मानना शुरू कर देते हैं और फिर अगेन मैं कहूँगी खुद को टॉर्चर करते हैं। तो अगर आप अपने फियर्स, इनसिक्योरिटीज़ को डील कर लें पॉजिटिवली, इनको अपने ऊपर हावी ना होने दें, इनको ओवरकम कर लें, तो इस वीक को आप और ज़्यादा बेहतर कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
अच्छा जी, तो आ, सबसे पहले हम तारीखों पे आएंगे। पाइसेस वार्निंग पहली कमबख्त खाना माल में आ रही है। पाइसेस 16, 17, 18 सितंबर। मैंने आपको पिछले हफ्ते भी कहा था कि आपने माल को पाक करने के लिए कुछ हिस्सा उसका तिजारत कर देनी है ताकि जो है आपका माल पाक हो जाए और आपको किसी किस्म की भी जो है प्रॉब्लम उसमें परेशान ना करे, यानी कि अपने माली हालात को लेके।
तो जो है इसमें भी यही है कि यूँ लगेगा जैसे रेत हाथ से स्लिप होती है, ऐसे लगेगा कि पैसा हाथ से ऐसे स्लिप होता हुआ आपका नज़र आता है। नाइनटीन से लेके ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर तक एक्वेरियन, फिर सितारे का जो टेक ऑफ है वो आपके साथ है। हमारे पाइसियंस स्टूडेंट को भी फेवर कर रहा है, वो पाइसियंस जो बिजनेस में उनको भी फेवर कर रहा है, वो पाइसियंस जो किसी किस्म के भी पेपर वर्क से रिलेटेड काम में फंसे हुए हैं उनको भी ये सितारा यहाँ पे सपोर्ट करने लगा हुआ है। फिर हमारे वो पाइसियंस जो कि यहाँ पे जिनको हम कह सकते हैं कि कोई नए बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट साइन करना चाहते हैं, किसी दोस्त की मदद भी अगर एक्वायर करनी है तो भी टाइम ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर तक आपकी सपोर्ट में है। मेरा रब आपके लिए आसानियाँ करे और आपके सारे वो काम हों। कहीं इंटरनेशनल ट्रैवल भी करना है तो ये टाइम ठीक है। तो शुक्र है इस हफ्ते में आप तो इस फ्रंट पे ऑल वेल और ऑल सेट की रिपोर्ट दे रहे हैं। फिर सबसे मुझे मज़ेदार बात है कि आपकी जो ज़िंदगी है, अज़दवाजी ज़िंदगी, कारोबारी ज़िंदगी जो है उसमें भी सितारे ठीक हैं। इस वक्त आपको समझा जाएगा, आपकी अहमियत को तस्लीम किया जाएगा और आपके मुताबिक चला जाएगा। चाहे आपका अज़दवाजी पार्टनर है, बिज़नेस रिलेशंस हैं, सोशल रिलेशंस हैं और नए रिश्ते भी अगर बनते हैं तो उनमें भी आपका कंफर्ट जोन हमें आपके लिए नज़र आ रहा है। फिर हम आगे देखते हैं ससुराली रिश्ते, नए घर भी, नए घरों में अगर रिश्तेदारियां होंगी तो नए ख़ानदान भी आपको अच्छे मिल सकते हैं और बर भी आपको अच्छे मिल सकते हैं। तो दोनों में सितारे की जो पोजीशन है वो सेफ़ है कि घर भी अच्छे मिलेंगे और रब के हुक्म से बर भी आपको अच्छे मिलेंगे। तो मौज कीजिए, क्योंकि यहाँ पे तो ये तो बड़ी प्यारी बात है कि इतनी खूबसूरत हमें निशानियाँ मिल रही हैं कि आपके सेफ़ होने की, आपके महफूज होने की यहाँ पे सत्य खैरा नज़र आती हैं। और जो है ससुराली रिश्तेदार नए बन रहे हैं तो भी अच्छे होंगे, और अगर ऑलरेडी आप मैरिड हैं तो इस वक्त आपके हक़ में ये रिश्ते भी अच्छे हो जाएंगे, ख़ानदानी रिश्ते भी इस वक्त आपके हक़ में बेहतर होते हुए नज़र आते हैं। वहाँ पे भी प्लैनेट की पोजीशन आपकी फेवर में है। कहीं तबादला या पोस्टिंग चाहिए तो भी सितारा आपकी फेवर में है, आपकी सपोर्ट में नज़र आता है। और अल्लाह का शुक्र है, मतलब बाकी मेरा ख्याल है मैंने कुछ छोड़ा तो नहीं है, मैं फिर भी एक नज़र मार लूँ। सिर्फ अगर कहीं कोई वार्निंग है ना सर, तो वो है माली मामलात में। किसी को कर्ज़ दें तो इतना दें कि कर्ज़े हसना समझ के दें।
कोई नया वेंचर शुरू करना चाहते हैं तो कोशिश करें खुद इन्वेस्टमेंट को कम करना पड़े या सोच समझ के कीजिएगा। जब तक सिक्सटीन अक्टूबर जब गुजर जाएगी ना, फिर एटलीस्ट आपका रिस्क थोड़ा कम हो जाएगा। रिस्क फैक्टर तब भी होगा लेकिन एटलीस्ट वो थोड़ा कम हो जाएगा। या हो सकता है पाइसेस किसी ऐसे काम में मेरा रब आपको डाल दे जिसमें शायद जो ऐसे हो कि फर्स्ट 16 या 18 महीने जो हैं वो आपके हाथ से पैसा जाए और उसके बाद पैसा आना भी शुरू हो, तो इस किस्म की भी सूरत हाल हो सकती है। लेकिन in any case financial insecurity रहेगी, कीमती चीज़ों की हिफाजत भी रखिएगा। तो ये था जी हमारे इस हफ्ते, यानी कि ये हमारा ऑलमोस्ट हम एक हफ़्ता हमारा सितंबर का और रह गया है। तो आपको शुक्र है रब का कि तीसरा हफ्ता भी हम आपसे शेयर करने के काबिल हुए और आप जो यहाँ तक हमारे साथ पहुँचे हैं, आपका मैं कहती हूँ मैं क्या शुक्रिया अदा करूँ। आप हैं तो हमारा वजूद आपके साथ, आपके साथ हम चल रहे हैं, आपके साथ हमारा वजूद चल रहा है और एक हमारा एक बेलौस रिश्ता बन चुका हुआ है। बस इस नोट के साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहेंगे कि अगले हफ्ते फिर हमारे आने की दुआ कीजिएगा। लेकिन आप ख़ुद भी और अपने प्यारों से भी थोड़ी सी हमारे लिए आ, मार्केटिंग करें कि बेल आइकॉन का बटन दबाइए, सब्सक्राइबर्स बढ़ाइए, ताकि मैं काम करने का मैंने भी टास्क लिया है या मैंने भी दिखाना है। मैं भी खामखा लोगों में शो मारती हूँ कि आप इतना प्यार करते हैं मुझसे, तो जो अपने प्यार करने वाले हैं या आपके प्यारे हैं उनसे कहिए कि अपने बच्चों से भी कह दीजिए कि सब्सक्राइब तो करें, ताकि मैं आपके घर में बग़ैर बेल दबाए जो है डोर बेल दबाए मैं जैसी वीडियो अपलोड हो आपके यहाँ जो है वो पॉपअप हो जाएगी, तो उसका बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाइए।